हेलो दोस्तों स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के बारे में। तो आने वाली वैकेंसी के बारे में जानकारी दी जाएगी, साथ ही जो सूचना अपडेट आई है उसके बारे में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट मिलती रहेंगी। और दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा और आपके जो भी सुझाव हों या सवाल हों तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। तो दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश पुलिस बोर्ड की नोटिफिकेशन और इसमें पीएससी में आरक्षी चालक के पद पर जो जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको ड्राइविंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है और ये इंपॉर्टेंट सूचना है और 16 अक्टूबर की ये नोटिस है। तो दोस्तों यहाँ पे बताया जा रहा है आरक्षी नागरिक पुलिस, आरक्षी सशस्त्र पुलिस एवं आरक्षी पीएससी में से आरक्षी चालक के पद पर चयनित हेतु कार्यवाही बोर्ड स्तर पर प्रचलित है। उत्तर प्रदेश पुलिस मोटर परिवहन शाखा अधीनस्थ अधिकारी सेवा नियमावली 2015 के अनुसार पात्र अभ्यर्थियों से बोर्ड के समक्ष चालन दक्षता परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। चालन दक्षता परीक्षा विभाग अध्यक्ष द्वारा निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों इसमें थ्री स्टेप में आपका टेस्ट करवाया जाएगा। यहाँ पे बताया है चालक दक्षता परीक्षा का मापदंड तीन भागों में कराया जाएगा। पहला गैराजिंग टेस्ट होगा, जिसमें आप जब ड्राइविंग करेंगे तो आपको क्या है, कुछ दीवार होंगे, कुछ सीमा होंगी, उसको आपको टच से बचाना है, उसमें टच आपका नहीं होना चाहिए। यदि टच हो जाता है तो आप अनफिट हो जाएंगे, इसमें यही चीज़ बताया गया है। तो जो भी लोग इसके लिए क्वालिफाई किए हैं वो लोग विशेष रूप से प्रैक्टिस कर लेंगे, या वैसे भी उनका प्रैक्टिस इतना बेहतरीन होना चाहिए कि वहाँ पे उनको अनफिट ना हो पाए। और दूसरी चीज़ रोड ड्राइविंग टेस्ट, इसमें भी बता रहा है कि आपको जो भी यातायात नियम होंगे, जैसे कि दाएं कब चलना है, या फिर ओवरटेक कैसे किया जाता है, या फिर स्टॉपेज क्या होता है, कब चलना है, आपको कब रुकना है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखना पड़ेगा। उसके बाद आपको पार्किंग के लिए पैरेलल पार्किंग की टेस्ट होगी, जिसमें बताया रहा है गैराजिंग टेस्ट एवं रोड ड्राइविंग टेस्ट में सफल पाए गए अभ्यर्थियों का समानांतर पार्किंग टेस्ट लिया जाएगा। जैसे कि जैसे गाड़ी लगी रहती है समानांतर, मान लीजिए ऐसे ऐसे रहती हैं, तो उसी उसी में समानांतर पार्किंग दो हल्की गाड़ियों के बीच में 15 फीट की दूरी के मध्य गाड़ी पार्क करना होगा तथा गाड़ी पार्क करते समय अभ्यर्थी पीछे नहीं देखेंगे। तो जब इसमें स्पष्ट रूप से बता दिया है कि आपको पीछे नहीं देखना है और इस पंद्रह फीट की जो भी दूरी होगी उसी में आपको पार्क करना है। तो इस चीज़ के लिए आपको पहले से प्रैक्टिस करना होगा, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा जो भी लोग सिलेक्टेड हुए हैं। और आपको यहाँ पे बताया गया है कि आपको रिपोर्टिंग टाइम पे पहुँच जाना है 10 बजे परीक्षा स्थल पर अपनी आमद परीक्षा हेतु कराना आवश्यक है, यानी प्रश्न पत्र लेकर आपको पहुँच जाना है।
यहाँ बता रहा है आरक्षित चालक के पद पर चयन हेतु पात्र अभ्यर्थियों की चालन दक्षता परीक्षा दिनांक दो ग्यारह दो हज़ार बीस से पीटीसी सीतापुर में कराया जाना प्रस्तावित है, यानी कि दो नवंबर 2020 को आपका होगा एग्जाम। अभ्यर्थियों की चालन दक्षता परीक्षा की तिथि और समय के संबंध में सूचना प्रवेश पत्र के माध्यम से अलग से उपलब्ध कराई जाएगी। इसका आपका एडमिट कार्ड दिया जाएगा। उक्त चालन दक्षता परीक्षा हेतु अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र उनके विभागाध्यक्ष कार्यालयाध्यक्ष को यथा समय प्रेषित किए जाएंगे। संबंधित कर्मी अपने प्रवेश पत्र अपने विभागाध्यक्ष कार्यालयाध्यक्ष से प्राप्त कर लें। और दोस्तों अब इसके बाद जो जानकारी है वो है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती आने वाली वैकेंसी के बारे में और साथ ही यूपीएसआई दरोगा की भर्ती के बारे में। तो जैसा कि दोस्तों जो सूचना मिल रही है वो यही है कि दिसंबर माह के पहले उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती लगभग 50 से इक्यावन हज़ार के बीच में आने की पूरी संभावना है और दरोगा की भर्ती चल रही है, लेकिन कुछ कारणों से इस महीने नहीं आएगी। अभी टेंडर भी क्या था कि एग्ज़ाम कराने के लिए टेंडर भी नहीं मिल रहा था, अब किस कौन सी एजेंसी कराएगी, लेकिन वो चीज़ हो चुका है कंप्लीट। लेकिन विज्ञापन अगले महीने में पूरे चांसेस बन रहे हैं कि अगले महीने में दरोगा के विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें, क्योंकि समय बहुत कम मिलेगा आपको तैयारी करने के लिए। पहले से प्रिपेयर रहें, चाहे आपको उत्तर प्रदेश कांस्टेबल की भर्ती देखनी हो या फिर एसआई की भर्ती देखनी हो, तो उसके लिए आप अभी से तैयारी करिए और बेहतरीन ढंग से तैयारी कीजिए, क्योंकि अब क्या है कि इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि पेपर भी आपका लेवल जो होगा, आपको ऐसे नहीं है कि ऊपरी ऊपरी पढ़ना है, आपको डीपली नॉलेज होनी चाहिए और डीपली नॉलेज के लिए आपको सारे टेक्स्ट बुक पढ़ना पड़ेगा, अपने खुद के नोट्स होना चाहिए और कोचिंग के भरोसे कम आप सेल्फ स्टडी के भरोसे ज़्यादा रहें और जितना प्रैक्टिस करें उतना ही बेहतर होगा, क्योंकि दोस्तों प्रैक्टिस से ही जो भी आपके क्वेश्चन गलत होते हैं वो सारी संभावनाएं गलत होने की ख़त्म हो जाती हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों आज यहीं पर समाप्त होती है और इससे रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल होगा, चाहे आपको सिलेबस से रिलेटेड या फिर किसी से भी रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। Take care, bye bye.